नमस्ते दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहा हूँ जो मेरे दिल के बहुत करीब है, यह कहानी है मेरे तूटे दिल की और कैसे मैंने उस पर जीत हासल की, यह सिर्फ मेरी कहानी नहीं है, बलकि उन सभी लोगों की है जिन्होंने कभी न कभी अपने जीव को संभाला और अपनी जिन्दगी को एक नई दिशा दी, तो चलिए बिना देर किये, शुरू करते हैं, यह कहानी है मेरे कॉलेज के दिनों की, जब मैं पहली बार किसी से सच्चा प्यार करने लगा था, वह मेरी जिन्दगी का सबसे खुबसूरत समय था, जैसा कि आप जा लगा कि यह प्यार हमेशा के लिए रहेगा, लेकिन हर प्रेम कहानी का अंत सुखद नहीं होता, कभी-कभी यह दिल तोड़ देती है, एक दिन बिना किसी चेतावनी के, उसने मुझे छोड़ दिया, मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी पूरी दुनिया खत्म हो गई हो, और मेरे पारा हुआ महसूस करने लगा, चार लंबे सालों तक मैं रोते हुए अपने दिन बिताता रहा, ऐसा लगता था जैसे मेरे लिए कुछ बचा ही नहीं है, हर दिन एक नई चुनौती थी और मैं खुद को संभाल नहीं पा रहा था, लेकिन इस पूरे अंधेरे में मेरे माता पुका का अटूट साथ एक रोशनी की किरण था, उन्होंने कभी मेरा साथ नहीं चुआ, हर दिन मुझे दिलासा देते रहे, उनके बिना, शायद मैं कभी इस डर्द से उबर नहीं पाता, फिर एक दिन मुझे अचानक समझाया, मुझे एहसास हुआ कि मैं अपनी जिन्द को एक नई दिशा देनी चाहिए, और अपने सपनों को पूरा करने की कोशिश करनी चाहिए, उस दिन मैंने फैसला किया कि चाहे कुछ भी हो जाए, मैं अपनी ग्रेजुएशन पूरी करूँगा, मैंने खुद से वादा किया कि मैं अपने भविश्य को बहतर बनाने के लि कुछ ही समय बाद मैं अपने सपनों की रानी से मिला, वह मेरी जिन्दगी में एक नई रोश्नी बन कर आई, हमारी शादी हो गए और फिर मुझे एक और पैशन मिला, यूट्यूब, मैंने अपने अनुभवों को साजा करने के लिए एक ब्लॉगर बनने का फैसला किया, मै मैं एक खूब सूरत बच्ची का पिता बना, यह मेरी जीवन का सबसे सुखद पल था, और मुझे लगा कि मेरी जिन्दगी अब पूरी हो गई है, तो मेरी प्यारे दोस्तों, मेरी कहानी का मतलब यह है, कभी हार मत मानूं, चाहे जिन्दगी में कितनी भी मुश्किले आए हमें हमेशा आगे बढ़ते रहना चाहिए, आगे बढ़ते रहो, क्योंकि जिन्दगी जीने के लिए है, रुकने के लिए नहीं, हमें अपने सपनों को पूरा करने के लिए हर संभव प्रयास करना चाहिए, अगर आपको मेरी कहानी अच्छी लगी, तो लाइक, शेर और आपके सपोर्ट ही मुझे और बेहतर कंटेंट बनाने के लिए प्रेरित करती है